नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा muon g-2 anomaly के बारे में। एक एक्सपेरिमेंट किया गया है यूनाइटेड स्टेट्स के Fermi Lab में और उसके नतीजे रिसेंटली रिलीज किए गए फिजिसिस्ट के द्वारा, और उससे हमें मालूम चलता है कि दुनिया में जो हमें पता है उससे कहीं ज्यादा प्रकार के पार्टिकल्स मौजूद हो सकते हैं, कुछ नए फोर्सेस हो सकते हैं जिनके बारे में अभी हमारे पास कोई जानकारी नहीं है। It could be the dawn of new physics. एक नई प्रकार की फिजिक्स पूरी तरह से डिस्कवर की जा सकती है आने वाले कुछ दशकों में, उसकी ये शुरुआत है। तो क्या है ये muon g-2, कैसा Particle है, इसकी इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है, और सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए UPSC जैसे एग्जाम्स में इनमें क्या पूछा जाएगा इस एक्सपेरिमेंट के बारे में, वो मैं आपको यहां पर बता दूंगा। तो मैं थोड़ा सा आपको पहले ही अवगत करा देता हूं कि अगर आप एक फिजिसिस्ट हैं तो ये लेक्चर आपके फिजिक्स वाले डाउट्स को पूरी तरह से शायद क्लियर ना कर पाए, क्योंकि मैं यहां पर 10 मिनट में आपको समझाऊंगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि muon g-2 क्या है। अगर आप ये कोशिश कर रहे हैं कि यहां पर आपको फिजिक्स समझा दूं मैं पूरी muon g-2 की, तो आप थोड़ा सा गलत पते पर आ गए हैं। लेकिन जो Pathfinder के रास्ते पर आया है वो बिल्कुल बिना नॉलेज के तो नहीं जाएगा। बेसिक ज्ञान तो आपको muon g-2 का मैं यहां पर दे ही दूंगा। तो शुरुआत करते हैं ल्यूक स्काईवॉकर के ट्वीट के साथ। मार्क हैमिल, जो स्टार वॉर्स में ल्यूक स्काईवॉकर का रोल प्ले करते हैं, उन्होंने कल एक बहुत ही शानदार ट्वीट किया, evidence is mounting that the force has been with us always. इन्होंने ये क्यों ट्वीट किया? क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स के फिजिसिस्ट ने कल ये डिटेल्ड रिपोर्ट सामने रखी कि हमने जो एक्सपेरिमेंट किया है उसके क्या नतीजे सामने आए। 7 अप्रैल 2021 को यूनाइटेड स्टेट्स की Fermi Lab ने ये जानकारी साझा करी दुनिया के साथ कि उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, muon experiment, muon particle पर एक्सपेरिमेंट था जो कई सालों से चल रहा है, और उसके जो नतीजे सामने आए हैं उससे ये मालूम चलता है कि जो फिजिक्स के लॉज अभी हमें मालूम है, जो स्टैंडर्ड मॉडल है, शायद उसमें कुछ डिविएशंस हैं, और स्टैंडर्ड मॉडल की जो थियोरेटिकल डेफिनेशन है, यानी कि जैसा कागज पर होना चाहिए था वैसा रियल लाइफ एक्सपेरिमेंट में हुआ नहीं है। इसका मतलब यह है कि हो सकता है कि कुछ और फॉर्म्स ऑफ मैटर हो जो हमें नहीं पता है, there could be more forms of matter और एनर्जी जो अभी हमको पता नहीं है। एक पल के लिए अपनी आंखें बंद करके सोचिए कि आप 1850 में जीवित हैं, you are living in the middle of the nineteenth century. आपको कोई व्यक्ति आकर कहे कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ये सारी चीजें मौजूद हैं, आप उसको क्या कहेंगे? अरे तुम तो पागल हो, कहां से आ गए हो? वो कहेगा कि मैं भविष्य से आया हूं। तो शायद हम इस वक्त धरती के इतिहास में कुछ ऐसे ही मुकाम पे हैं, हम साइंस के इतिहास में शायद ऐसे मुकाम पर हैं कि जहां पर हमें बिल्कुल नए पार्टिकल्स के बारे में जानकारी मिलेगी और उस जानकारी की शुरुआत इस एक्सपेरिमेंट के साथ हो चुकी है। तो अभी एक्सपेरिमेंट कहां पर किया गया, आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्टली पूछ सकते हैं। Fermi National Accelerator Laboratory, United States में एक राज्य है इलिनॉय, इलिनॉय राज्य में जहां पर शिकागो सिटी स्थित है, उसी राज्य में वहां पर एक जगह है बाताविया, वहां पर यह लैबोरेटरी बनाई गई है। क्या आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि ये फर्मी कौन थे जिनके पीछे नाम रखा गया है इस लैबोरेटरी का, एनरिको फर्मी?
उनके नाम क्या उपलब्धि है फिजिक्स में? आप सभी ने टेंथ या इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, टेंथ में भी पढ़ा होगा, इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा जिन्होंने साइंस लिया था। कमेंट में बताना कि एनरिको फर्मी ने क्या किया था। तो ये Fermi Lab है और यहाँ पर ये एक्सपेरिमेंट किया गया। अब ये जो Particle है जिस पर एक्सपेरिमेंट किया गया इसका नाम क्या है? इसका नाम है Muon और इसको इस प्रकार से लिखा जाता है, ठीक है। ये एक एलिमेंट्री Particle है, फंडामेंटल Particle, इसको और विभाजित नहीं किया जा सकता। फॉर now हमें पता है कि इससे नीचे इसको तोड़कर और कुछ नहीं बनाया, बना सकते हम। और ये बिल्कुल इलेक्ट्रॉन के समान होता है, इसकी सारी प्रॉपर्टीज इलेक्ट्रॉन जैसी है, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन से 207 गुना ज्यादा भारी होता है। इसका जो मास है वो 207 times the size of an electron है। और ये कोई नया Particle नहीं है, इसकी डिस्कवरी 1930 के दशक में हो गई थी, ऑलमोस्ट 100 साल होने वाले हैं, इतना पुराना है। तो इसका चार्ज बिल्कुल इलेक्ट्रॉन की तरह होता है, नेगेटिव चार्ज, लेकिन इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो ज्यादातर इलेक्ट्रॉन से मिलती है, लेकिन कुछ प्रॉपर्टीज अलग हैं और उन्हीं अलग प्रॉपर्टीज को यहां पर टेस्ट किया जा रहा है। अच्छा, ये लेप्टॉन कैटेगरी का Particle है। अब ये लेप्टॉन क्या होते हैं इसके बारे में मैंने चर्चा करी थी, जो अंडर वाटर टेलीस्कोप वाला वीडियो था बैकाल का, उसको भी देख लेना। ये भी एक साइंस एंड टेक का current affairs है, प्रीलिम्स में इसी प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं, तो नहीं देखा है तो उसको देख लेना। तो ये जो फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं ये ऐसे पार्टिकल्स हैं जो अभी हमें मालूम है कि इनसे नीचे और कोई Particle नहीं होता, इनको हम और विभाजित नहीं कर सकते, इनको हम डिस्कवर कर चुके हैं, हमारे पास ऐसे उपकरण हैं जो इनको कैप्चर कर सकते हैं। और ये पार्टिकल्स बने थे बिग बैंग के दौरान या अभी भी बनते रहते हैं। अब इनको कुछ कैटेगरीज में बांटा गया है, जैसे quarks, leptons, anti quarks, anti leptons, gauge boson, Higgs boson, इसका नाम तो आपने सुना होगा ना, हिग्स बोसॉन का। तो ये सारे कहलाते हैं फर्मियॉन्स, अगेन फर्मी के नाम के पीछे, और ये मैटर और एंटी मैटर पार्टिकल्स हैं। लेकिन अभी इनके बारे में हमें बहुत सारी जानकारियां मालूम नहीं है। आप अभी बस इतना याद रख लेना कि ये जो Muon है ये एक प्रकार का लेप्टॉन होता है, ठीक है, ये लेप्टॉन कैटेगरी में आता है Muon. तो इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन है ये भी लेप्टॉन होते हैं, और Muon जो है ये भी एक प्रकार का लेप्टॉन होता है। प्रोटॉन्स जो है ये quark, up quark, down quark से बनते हैं। वैसे ये सारी जानकारी मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि UPSC या स्टेट पीसीएस एग्जाम्स में पूछी जाएगी। अगर पूछा तो मैक्सिमम इतना पूछेंगे कि Muon क्या होता है, लेप्टॉन क्या होता है, बस ऑप्शन में दे दिया जाएगा, तो नाम आपको पता होने चाहिए। अब आ जाओ इस Muon के ऊपर। Muon की कुछ पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज होती हैं। Muon लगातार घूमते रहते हैं और क्योंकि ये घूमते रहते हैं तो ये मैग्नेट की तरह काम करने लग जाते हैं। They start behaving like tiny magnets. और ये मैग्नेट कोई बहुत समय के लिए एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ये कंटिन्यूअसली डीके होता जा रहा है। इनफैक्ट ये 2.2 मिलियंथ ऑफ अ सेकेंड के लिए एग्जिस्ट करता है, उसके बाद इसको हम पता भी नहीं कर सकते इतने कम समय के लिए। वन, टू पॉइंट टू मिलियन समझ रहे हो आप, 1 सेकेंड डिवाइडेड बाय 2.2 मिलियन, जितने जीरो आते हैं मिलियन में लगा लेना, उतने सेकंड के लिए ये एग्जिस्ट करता है और उतने ही सेकंड में इसको कैप्चर करके इसको स्टडी करना होता है साइंटिस्ट को। तो जब ये Muon घूमता है, स्पिन करता है, तो इसके अंदर एक, इसकी एक प्रॉपर्टी बन जाती है जिसको हम कहते हैं मैग्नेटिक मोमेंट। मतलब प्रॉपर्टी बन नहीं जाती, प्रॉपर्टी होती है जिसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके लिए एक फॉर्मूला होता है, हर Particle का मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेट किया जा सकता है। तो मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेट करने के लिए इक्वेशंस में एक कांस्टेंट, एक फैक्टर यूज किया जाता है जिसको कहते हैं जी, ठीक है, कांस्टेंट नहीं होता है, जी यूज किया जाता है। अब साइंटिस्ट को लगता था कि शायद जी कांस्टेंट है, जी की वैल्यू कभी चेंज नहीं होगी, और 1928 में ये जी कैलकुलेट कर लिया गया था Muon के लिए, और ये पता चला था कि इसके लिए ये होता है 2। लेकिन अब मालूम चल रहा है कि ये 2 नहीं होता है, 2 से थोड़ा आगे पीछे इसकी वैल्यू होती है। सारा खेल बस इसी का है। इस पूरे वीडियो से अगर आप कुछ भी याद रखो तो इतना सा रखना कि जी की जो वैल्यू है इसकी, ये कैलकुलेशन में पेपर पे कुछ और आई और एक्सपेरिमेंट में कुछ आई। तो जैसा कि हमारे साथ होता ना कि परीक्षा में मैथ्स में सम सॉल्व करते थे, हमारा आंसर कुछ और आया और टीचर का आंसर कुछ और आया, हमें लगता है कि हमारा सही है, टीचर को पता है कि सही क्या है। अब इन म्यूऑन्स को स्टडी करने के लिए क्या करना पड़ता है, एक्सेलरेटर चाहिए, जैसे कि लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर है, एलएचसी। तो वहां पर जब पार्टिकल्स को टकराते हैं वो हाई स्पीड पर, तो उसमें इस प्रकार के पार्टिकल्स बाहर निकलते हैं, Muon भी निकलते हैं और भी कई प्रकार के पार्टिकल्स हैं जो हाई एनर्जी पार्टिकल्स हैं, और इनको वहां पर स्टडी किया जाता है। म्यूऑन्स की अगली खास बात यह है कि क्वांटम मैकेनिक्स में एक रूल होता है जहां पर कहा जाता है कि अगर आपको कोई चीज खाली नजर आ रही है, कोई एम्प्टी स्पेस है, तो वो असल में खाली नहीं है। वहां पर क्या है, ये वर्चुअल पार्टिकल्स हैं, ये लेप्टॉन्स, ये क्वार्क्स, ये सब वहां पर एग्जिस्ट कर रहे हैं और ये बनते रहते हैं और डीके होते रहते हैं continuously, it's a continuous process. तो ये जो Muon है ये दूसरे पार्टिकल्स के साथ भी बनता है, लेकिन इसका जो ये जी का वैल्यू है ना, ये दूसरे Particle इन्फ्लुएंस करते हैं या नहीं और कैसे करते हैं ये अभी हमें मालूम नहीं है। तो ऑन पेपर तो हमने इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर ली है, लेकिन एक्चुअली में रियलिटी में जब एक्सपेरिमेंट में हमने इसको पता किया तो इसकी वैल्यू थोड़ी सी अलग थी, क्योंकि म्यूऑन्स अकेले नहीं होते। हमें यह तो मालूम है कि इसके साथ और Particle बनते होंगे, लेकिन किस प्रकार से ये इस फॉर्मूला को इफेक्ट करेंगे ये हमें नहीं पता। तो अभी ये फॉर्मूला करेक्ट होगा, आने वाले कुछ दशकों में डेफिनेटली ये करेक्ट होने वाला है। तो जब ये सभी पार्टिकल्स एक साथ एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन हम तो स्टडी केवल Muon को कर पा रहे हैं, ऐसे में होता क्या है कि Muon का जो वो जी वाला कैलकुलेशन है वो परफेक्ट नहीं है। तो ये तो हमें पता चल चुका है कि जो जी का वैल्यू है वो लगभग 2 के फैक्टर से ज्यादा है, इसीलिए इन एक्सपेरिमेंट्स को कहा जा रहा है, नए वाले एक्सपेरिमेंट्स को कहा रहा है, कहा जा रहा है जी माइनस टू। तो इसमें ये कैलकुलेशन जी माइनस टू के हिसाब से कर रहे हैं। तो जी माइनस टू पर पहला एक्सपेरिमेंट ये Fermilab में नहीं हुआ है, आज से लगभग 20 साल पहले एक और एक्सपेरिमेंट हो चुका है सेम इसी प्रकार का। वो हुआ था न्यूयॉर्क स्टेट जो है, वहां पर एक ब्रुक हेवन नाम की जगह है, तो ब्रुक हेवन लेबोरेटरी में जी माइनस टू मेजर करने के लिए म्यूऑन्स के ऊपर ये एग्जैक्टली सेम प्रकार का एक्सपेरिमेंट हुआ था। वहां पर भी एक एक्सेलरेटर था और उसमें इन्होंने ये वैल्यू कैलकुलेट करने की कोशिश करी थी। उस समय भी उन्हें पता चल गया था कि जो ऑन पेपर यानी कि वो जो फॉर्मूला के अनुसार जो जी की वैल्यू आनी चाहिए वो आई नहीं थी। तो उस एक्सपेरिमेंट से ही हमें मालूम चल गया था कि डेफिनेटली कुछ तो गड़बड़ है, लेकिन गड़बड़ क्या है ये हमें नहीं पता।
अब क्या होता है ना कि एक एक्सपेरिमेंट से कुछ फाइनल नहीं होता है। फिजिक्स में आपको बार बार, साइंस में आपको बार बार एक्सपेरिमेंट करने होते हैं, लेकिन ये एक्सपेरिमेंट काफी महंगे होते हैं, खर्चीले होते हैं, और वो जो ब्रुकहेवन वाली लेबोरेटरी है उसके पास इतना पैसा नहीं था कि वो इतने बड़े एक्सेलरेटर को सस्टेन कर सकें, उसको चलाकर बार बार ये एक्सपेरिमेंट कर सकें। तो उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट उस समय शट डाउन कर दिया था। लेकिन उस समय से 20 साल से फिजिसिस्ट को पता है कि देखो ये म्यूऑन के अंदर कुछ ना कुछ जबरदस्त बात है, इसको हमें और स्टडी करना चाहिए। फाइनली एक Fermi Lab बनाई गई 2010 के बाद में, ये Fermi Lab में एक्सेलरेटर बनाया गया इसी पर्पस के लिए। और इन्होंने क्या करा, ये जो पुराना एक्सेलरेटर है ब्रुकहेवन वाला, इसको भी मंगवा लिया कि इसको भी भेज दो। तो इसको Fermi Lab भेजा गया हजारों किलोमीटर दूर। तो Fermi Lab तो स्थित है यहाँ पर इलिनॉय में, और वो यहाँ ब्रुकहेवन न्यूयॉर्क में स्थित थी, जो पुरानी लैब थी ब्रुकहेवन वाली। तो यहाँ से इसको यहाँ तक भेजा गया। इस प्रकार से ट्रक में ये एक्सेलरेटर आया। एक्सेलरेटर जो है ऐसा दिखता है, ये एक रिंग जैसा होता है, इसमें ये जी माइनस टू रिंग इसको कहा जा रहा है। ये Fermi Lab का फोटोग्राफ है अंदर का। इस प्रकार की रिंग में ये एक्सपेरिमेंट अंदर होता है, इसको एक्सेलरेटर कहते हैं, ठीक है, रिंग नहीं कहते। तो Fermi Lab जो है इसका पूरा नाम है फर्मी नेशनल एक्सेलरेटर लैबोरेटरी। इसको बनाया ही स्पेसिफिकली इसी के लिए गया था कि म्यूऑन जैसे अन्य पार्टिकल्स को भी ये स्टडी कर सके। तो इन्होंने शुरुआत अभी म्यूऑन से करी है। तो इन्होंने जी माइनस टू एक्सपेरिमेंट को फिर से किया है, थोड़े से बेहतर स्केल पर किया है, और इन्होंने ब्रुकहेवन वाला वो पुराना एक्सेलरेटर भी मंगवा लिया। तो 2013 में ये ट्रांसपोर्ट हुआ था, उस समय की ये फोटोग्राफ्स हैं। और 2018 में ये पूरा सेटअप हो गया और इन्होंने एक्सपेरिमेंट फिर से करने शुरू कर दिए। अब इनका गोल क्या है कि जो ब्रुकहेवन वाला एक्सपेरिमेंट था उससे 20 गुना ज्यादा ये डेटा कंपाइल करें। जितना ज्यादा आप डेटा कंपाइल करते हो उतनी आपकी जो चूक होने की संभावना है वो कम हो जाती है, और साथ ही साथ अगर कोई एक्सेप्शंस हैं तो वो एक्सेप्शंस को आप दरकिनार कर देते हो। तो 2020 में 170 साइंटिस्ट ने इकट्ठा होकर muon G minus two theory initiative publish करी, और इसमें इन्होंने थियोरेटिकली ये बताया कि म्यूऑन का जो मैग्नेटिक मोमेंट है वो किस प्रकार से होगा, क्या कैलकुलेशंस होगी। मतलब इस कैलकुलेशन को करने के लिए आप समझ रहे हो 170 साइंटिस्ट चाहिए थे, तो आप कैसे उम्मीद रख सकते हो कि मैं ये कैलकुलेशन आपको समझा दूंगा और आप ये कैलकुलेशन समझ लोगे, ठीक है। जोक्स अपार्ट, हमारा पर्पस क्या है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को क्रैक करना, वो हम यहाँ पर जानकारी सारी ले लेंगे। तो इन साइंटिस्ट ने मिलकर जो कैलकुलेशन करी ऑन पेपर, उसमें एक बात तय हो गई कि वो 1928 वाली कैलकुलेशन थोड़ी सी गलत थी, गलत नहीं थी मतलब अधूरी थी। इन्होंने जो ब्रुकहेवन वाला एक्सपेरिमेंट है उसको भी अपने कैलकुलेशंस में इनकॉर्पोरेट किया और ये पता चला कि वो जो डिस्क्रिपेंसी है वो है। अब वो क्यों है उसको पता करते हैं। तो उसको पता करने के लिए क्या किया गया, एक्सेलरेटर में म्यूऑन्स को स्टडी किया गया। तो अब 200 साइंटिस्ट की टीम, 7 देशों के साइंटिस्ट इस एक्सपेरिमेंट के अंदर शामिल हुए थे। Muon g-2 इसका नाम है। और इसमें इन्होंने क्या करा कि एक मैग्नेटिक फील्ड बनाया, बहुत बड़ा मैग्नेटिक फील्ड, और उसके अंदर ये म्यूऑन्स को घुमाया गया, इनको शॉर्ट किया गया। और इस एक्सपेरिमेंट में बिल्कुल ये पता चला कि जो उनको उम्मीद थी उन उम्मीदों पर म्यूऑन खरा नहीं उतरा। इस म्यूऑन का जो आंसर था वो टीचर के आंसर से मैच नहीं करता था। लेकिन अब दो रास्ते हो सकते हैं, या तो टीचर सही है या फिर बच्चा बिल्कुल आइंस्टाइन है, बच्चा इतना जीनियस है कि उसने कोई नई मैथमेटिकल इक्वेशन बना दी। इस केस में बच्चा जीनियस है, म्यूऑन जो है ना ये जीनियस है, टीचर जीनियस नहीं है। साइंटिस्ट जो है वो ये मान चुके हैं कि हमारे पास अधूरी जानकारी है, इसके पास कुछ ऐसी नई जानकारी है, इस एक्सपेरिमेंट में ऐसी जानकारियां मिली है जो हमें भविष्य के दरवाजों को खोल देती है हमारे लिए। तो ये एक्सपेरिमेंट कितने डिग्री पे किया गया और ये फोटोग्राफ है, फोटोग्राफ से याद रख सको तो रख लेना, ये ब्लू कलर की एक्सेलरेटर रिंग है।
अब जिनको फिजिक्स में इंटरेस्ट है उनके लिए मैंने वैल्यूज भी डाल दी है। तो एक्सेप्टेड थियोरेटिकल वैल्यू Muon की जी फैक्टर की क्या थी, 2.00233183620। इसमें एनोमलस मैग्नेटिक मोमेंट इतना है, पढ़ लेना, मैं नहीं पढ़ रहा पूरा। अब जो नए एक्सपेरिमेंट हुए हैं उनके अंदर ये वैल्यू आई। अब आप सोचोगे ये 002 तक तो सेम ही है, 33 सेम है, 18 सेम है, लेकिन यहाँ पर देखो लास्ट में चेंज है ना, 4122, यहाँ पर 3620। अब ये इतनी सी anomaly भी दुनिया बदल देती है फिजिक्स के अंदर। और यहाँ पर अनोमलस मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो भी अलग है, देखो लास्ट के डिजिट्स यहाँ अलग है। तो ये जो डिस्क्रिपेंसी आई है भाई, देखो मैथ्स और फिजिक्स में फॉर्मूला गलत नहीं होते हैं। फॉर्मूला अगर फॉर्मूला बनाया इसीलिए गया है क्योंकि वो हर कंडीशन में एक्सेप्टेबल होता है, हर चीज का सही जवाब निकालता है, लेकिन यहां वो सही जवाब नहीं निकाल रहा है, इसका मतलब फॉर्मूला चेंज होगा। अब या तो वो फॉर्मूला गलत पूरी तरह से था या फिर ये फॉर्मूले के दायरे से बाहर ये चीजें हैं Muon की। तो इस केस में क्या है कि जो Muon का प्रॉपर्टी है या Muon के जैसे अन्य पार्टिकल्स की जो प्रॉपर्टी है वो इन फॉर्मूले के दायरे से बाहर आएंगी। तो अब ये जो एबरेंट बिहेवियर है, ये जो अलग बिहेवियर इसका नजर आया है, इससे पता चलता है कि जो अभी तक एक्सेप्टेड थियरी है, स्टैंडर्ड मॉडल उसको कहा जाता है, 1970 के दशक में ये लाया गया था, स्टैंडर्ड मॉडल से ये बाहर है। स्टैंडर्ड मॉडल के अंदर क्या है कि 17 उस तरह के Particle, फंडामेंटल पार्टिकल्स बताए गए हैं और ज्यादातर चीजें जो आज हम फिजिक्स में जानते हैं उस स्टैंडर्ड मॉडल से एक्सप्लेन हो जाती हैं। ज्यादातर जो, जो फॉर्मूलाज हैं, कैलकुलेशंस हैं स्टैंडर्ड मॉडल के, they explain most of the things that exist today. जो हमारी आज की नॉलेज है वो सारी उससे ओके हो जाती है। लेकिन अब ये जो Muon है ये स्टैंडर्ड मॉडल को चैलेंज कर रहा है। तो अब इस प्रकार की फिजिक्स डेवलप होगी जो स्टैंडर्ड मॉडल के पूरी तरह से बाहर है। तो ऐसी नई फिजिक्स की थियरीज आएंगी शायद जो हमने ना पढ़ी हैं, जो ना आपने मैंने स्कूल में पढ़ी होंगी। शायद 100 साल बाद बच्चे स्कूल में इस थियरी को पढ़ेंगे और वो हंसेंगे जैसे हम हंसते थे कि पहले क्या समझा जाता था कि मॉलिक्यूल इनडिविजिबल होता है, फिर पढ़ते थे कि एटम इनडिविजिबल होता है, फिर पता चला कि एटम को भी डिवाइड कर सकते हो, न्यूक्लियस को भी डिवाइड कर सकते हो, है ना। हमने किया ना फिशन फ्यूजन, क्या किया हमने, we have broken the atom. इंसान ने 1940 के दशक में क्या किया था, हालांकि उसका न्यूक्लियर बॉम्ब बना लिया, लेकिन आप साइंस की नजर से देखो वो कितना बड़ा काम था कि एटम को तोड़ दिया गया था। तो हो सकता है कि 100 सालों बाद इस प्रकार की नई फिजिक्स पढ़ाई जाए। तो अब ये जो 2001 वाला एक्सपेरिमेंट हुआ था ब्रुकहेवन नेशनल लैब में, उससे नतीजे मिलते जुलते हैं, वहां पर भी anomaly मिली थी, यहां पर भी anomaly मिली है। अब आप सोच सकते हो कि हो सकता है वहां पर भी एक फ्लूक था, फ्लूक समझते हो ना, वहां भी तुक्का लग गया, यहां भी तुक्का लग गया। तो ये बात साइंटिस्ट को भी पता है, इनको पता है कि तुक्का हो सकता है, लेकिन तुक्का होने का चांस कितना है, 1 इन 40,000। लेकिन फिर भी ये फिजिक्स में गोल्ड स्टैंडर्ड नहीं है। तो ये एक्सपेरिमेंट फिर से रिपीट किए जाएंगे, आने वाले 2-3 सालों तक रिपीट किए जाएंगे और फिर हमें फाइनली डेटा मिल जाएगा। लेकिन अभी भी फिजिसिस्ट काफी स्ट्रांगली ये कह रहे हैं कि ये 1 इन 1000 वाला चांस बहुत ही कम है, लेकिन फिर भी हम फिजिक्स के गोल्ड स्टैंडर्ड्स जो होते हैं, 5 सिग्मा एक स्टैंडर्ड होता है, 5 सिग्मा पर जाकर हम ऑफिशियली ये कह देंगे कि स्टैंडर्ड मॉडल गलत है या फिर स्टैंडर्ड मॉडल इनएडिक्वेट है, पूरी तरह से चीजों को नहीं समझा सकता है। ठीक है, तो बस इतना सा याद रखना, स्टैंडर्ड मॉडल को यहां पर चैलेंज मिल रहा है।
और स्टैंडर्ड मॉडल जो है वो सर्न के अंदर जो एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं ना, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर के, वहां पर जो पार्टिकल्स हैं उनको वो एक्सप्लेन कर रहा है। अब ये उससे भी आगे की फिजिक्स हो रही है, तो आप समझ रहे हो कितना एडवांस लेवल का ये फिजिक्स है। तो इससे कई डीप क्वेश्चंस हैं जो अनआंसर्ड हैं। और Fermi Lab का जो डेटा है वो आने वाले कुछ सालों में पूरे दुनिया के फिजिसिस्ट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और Fermi Lab जैसे और भी कई एक्सेलरेटर बनाए जा सकते हैं आने वाले पचास सालों में, अगर यहाँ Fermi Lab के एक्सपेरिमेंट्स अच्छे संकेत हमें देते हैं। ठीक है, तो ये भी एक वहां का फोटो है, थोड़ा सा फोटोजेनिक फोटो है, डाल दिया था। अब होने को ये तुक्का भी हो सकता है, देखो one in forty thousand chance है, तो वो वन चांस भी तो हो सकता है ना कि इस एक्सपेरिमेंट में यही वाला रिजल्ट आया हो, तुक्के वाला। तो इसको ही सिक्योर करने के लिए ये और आगे एक्सपेरिमेंट्स करेंगे, फिर ये चांस कितना हो जाएगा, वन इन फोर्टी थाउजेंड की बजाय one in forty lakh, one in forty crore. तो उसके बाद तो स्टैटिस्टिकली इंपॉसिबल होगा, मतलब रियलिटी में इंपॉसिबल होगा कि ये एक तुक्का निकले। तो अभी तो केवल सिक्स परसेंट डेटा ये बता रहे हैं कि हमें पता चला है, और आने वाले सालों में और भी डेटा हमें पता चलेगा। तो इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। अगर ये पूरा लेक्चर समझ में नहीं आया तो नील डिग्रास टाइसन की एक बात गांठ बांध लेना, the universe is under no obligation to make sense to you. ये दुनिया, ये ब्रह्मांड इसीलिए नहीं बैठा है कि वो अपने आप को आपको एक्सप्लेन करें। भाई आप क्या चीज हैं जो आपको ब्रह्मांड एक्सप्लेन करेगा? ठीक है, वो तो हम कुछ तुच्छ प्राणी हैं जो आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, समझ जाओ तो अच्छी बात है, नहीं समझो तो कोई बात नहीं। लेक्चर का पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएगा इन टेलीग्राम चैनल्स पर, और UPSC का मेगा Subscription जो ऑफर है Unacademy की तरफ से वो अट्ठाईस अप्रैल तक एक्सटेंड कर दिया गया है। कोड लगा लेना MAHIPAL, टेन परसेंट डिस्काउंट तभी मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। और अगर आप चौदह अप्रैल से पहले पहले एक साल का Subscription परचेस करते हैं तो आपको प्रिंटेड मटेरियल, किताबें इसमें फ्री मिलेंगी। तो अगर किताबें चाहिए, मटेरियल भी चाहिए, तो चौदह अप्रैल से पहले ये वाला Subscription अवेल कर लो। चार महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी यहाँ पर आपको मिलेगी अगर आप एक साल या दो साल का Subscription. और यहाँ पर दो प्रकार के कोर्स हैं, प्लस और आइकॉनिक। प्लस में आपको क्लासेस मिलेंगी, आइकॉनिक में आपको एक पर्सनल मेंटोर भी मिलेंगे। जो प्लस को, दोनों कोर्सेज हैं इन पर आपको ये प्राइसेस पे नहीं करनी है। Use the code and get a ten percent discount. तो एक साल का आपको फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज पे करना है, जिसमें भी आपको प्रिंटेड मटेरियल मिलेगा, डेढ़ ऑलमोस्ट डेढ़ साल की वैलिडिटी भी मिल जाएगी। और भारत के बेस्ट एजुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं Unacademy पर। और अब ऐसा नहीं है कि आपको जो पढ़ना है जैसे पढ़ना है पढ़िए, आपके लिए बैच बनाए जा रहे हैं। आप बैच ज्वाइन कर सकते हो कि दो हज़ार बाईस को टारगेट करते हुए पर्टिकुलर बैचेस हैं, जैसे कि बाईस का जो बैच बनेगा उसमें कुछ सब्जेक्ट्स मैं भी पढ़ाऊंगा, तेईस वाले में भी सब्जेक्ट्स मैं पढ़ाऊंगा, दूसरे टीचर्स दूसरे सब्जेक्ट पढ़ाएंगे। तो उन बैचेस में आप रेगुलरली, रेगुलरिटी के साथ, बिल्कुल ऐसा जैसा आप क्लासरूम कोचिंग में पढ़ते हैं उस प्रकार का माहौल आपको मिलेगा। अगर आप ऑप्शनल की तैयारी करना चाहते हैं तो भी आप Unacademy platform पर कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको एक कॉम्बो प्लान मिलेगा जिसमें जीएस प्लस ऑप्शनल दोनों के कोर्सेज साथ में अवेलेबल हैं। डोंट पे दिस प्राइस, यहाँ पर भी टेन परसेंट डिस्काउंट है अगर आप कोड यूज कर लेते हैं। SSC, bank, railway, state PCS सबके लिए कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसमें आपको जो प्राइसेस दिख रही हैं इसमें भी आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा if you apply the code. सभी एस्पिरेंट्स के लिए हमने एक फ्री टेस्ट सीरीज चालू करी है, Pathfinder Test Series इसका नाम है। इसमें आपको ज्वाइन करने के लिए केवल एक अनलॉक कोड लगाना है MAHIPAL, और डेली यहाँ पर टेस्ट होता है सब्जेक्ट वाइज जीएस के स्टैटिक पोर्शन का। तीस क्वेश्चन तीस मिनट में आपको अटेम्प्ट करने हैं। अगर आप टॉप रैंक्स लेकर आओगे तो कुछ एक्साइटिंग प्राइसेस भी हैं, लेकिन अगर बड़ा प्राइस जीतना है तो फिर कॉम्बैट में हिस्सा लो। रविवार ग्यारह बजे कॉम्बैट होता है और यहाँ पर आपको बड़ी बड़ी स्कॉलरशिप्स जीतने का मौका मिलेगा। Thank you very much, please do subscribe to Pathfinder.